हे गाइस कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो सबसे तो पहले गाइस jai mata di। तो आज अष्टमी थी तो आज देखिए हमने क्या क्या बनाया है आज। तो गाइस सबसे पहले हमने हलवा बनाने की तैयारी की। तो हमने सबसे पहले सूजी भून लिया हलवा बनाने के लिए। तो अब ये हलवा हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसमें गार्निश करेंगे इसको। तो देखिए हमारा हलवा बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इसे गार्निश करेंगे हम। और ये मेरी बहन भारती ने बनाई है लाजवाब गोभी। जो ये अष्टमी में गोभी बनती है ना, मुझे इतनी टेस्टी लगती है और मैं इतना खाती हूँ ना, खाती हूँ और मैं अपना पेट ख़राब कर लेती हूँ खा के। और ये माता रानी का भोग चने, ये बिल्कुल देखिए कितने अच्छे स्पाइसी बने हैं, बट बनकर तैयार हो गए हैं अब। तो गाइज़ अब लास्ट में आई है पूड़ी बनाने की बारी। ये देखिए कितनी गोल गोल पूड़ी बना रही है मेरी बहन और अब ये पूड़ी बनकर तैयार हो गई है। चलिए ये देखिए अब इस तेल हमारा गर्म हो गया। अब हम इस पूड़ी को तेल में फ्राई करेंगे। ये देखिए गर्मा गर्म पूड़ी, नरम नरम फूली हुई पूड़ी निकल रही है। वाह वाह वाह, क्या पूड़ी निकाली है, क्या पूड़ी बनाई है इसने, वाह वाह वाह। तो अब पूड़ी हो गई है हमारी तैयार बनके। ये देखिए गर्मा गर्म फूली हुई पूड़ी बनी है हमारी।
तो गाइस ये पूजा का ये थाली हमने तैयार कर दी है और जिनमें टीका रोली।
तो फाइनली कंचका भवानी जी आ गई है हमारे घर। अब उनको प्रसाद प्रसाद वितरण वगैरह चल रहा है। और ये मेरी बहन बच्चों का आशीर्वाद लेते हुए, और इतनी चालाक है, मुझे कैमरा पकड़ा के, फ़ोन पकड़ा के खुद बच्चों का आशीर्वाद लेने चली गई। सारा आशीर्वाद खुद ही ले गई है। तो अब अंत में देवी माता विदा होती हुई सारी कंचका, और ये मेरी मम्मी भी आशीर्वाद लेती हुई। हाँ, इसको खूब आशीर्वाद दे दो, सारा आशीर्वाद इसे ही दे दो।